साथियों नमस्कार। आज हम ईवी रामास्वामी पेरियार जी के बारे में बात करेंगे, जिनका जन्म 17 सितंबर अठारह को दक्षिण भारत के एक ओबीसी परिवार में हुआ था, जिसे हम बढ़ई लोहार या आज का तथाकथित विश्वकर्मा समाज कह सकते हैं। पेरियार जी को यूनेस्को भारत का सुकरात कहता है। पूरी दुनिया उन्हें दक्षिणी भारत का अंबेडकर कहती है। 17 सितंबर को पेरियार जयंती होती है, लेकिन उसी दिन एक जयंती और मनाई जाती है, विश्वकर्मा जयंती, जो 1976 के बाद सुप्रीम कोर्ट द्वारा सरकार की अपील खारिज करने के बाद आनंद फानन में पेरियार के प्रभाव को कम करने या खत्म करने के लिए लाया गया। 1976 से पहले विश्वकर्मा जी को कोई नहीं जानता था, वे सिर्फ पौराणिक पुरुष थे। साथियों, यहाँ पे एक सवाल खड़ा होता है कि जब विश्वकर्मा जी पौराणिक पुरुष थे तो अन्य पौराणिक पुरुषों की तरह उनकी जयंती भी एक निश्चित डेट को नहीं आती है। हर साल उनकी तारीख बदलती रहती है क्योंकि वह हिंदी कैलेंडर से मनाई जाती है। लेकिन विश्वकर्मा जयंती 17 सितंबर को कैसे मनाई जाती है, इसका कोई आधार नहीं है, क्योंकि पौराणिक पात्रों के समय यह अंग्रेजी कैलेंडर था ही नहीं। विश्वकर्मा जी को भारत का प्रथम इंजीनियर और वैज्ञानिक बताया जाता है। यह अलग बात है कि विश्वकर्मा जी ने आज तक किसी भी चीज का आविष्कार नहीं किया है। अगर कुछ बताया जाता है तो उसका कोई प्रमाण नहीं मिलता है। पेरियार जी को उनका समाज न जान पाए, उनकी विचारधारा से अवगत न हो पाए, इसलिए ब्राह्मणवादी, मनुवादी, पाखंडवादी पेरियार जी के समाज को विश्वकर्मा जी का ढोंग थमा दिए ताकि वे उसी में उलझे रहें। खैर, हम बात कर रहे हैं पेरियार जी के बारे में। तो ये पाखंडी, मनुवादी, ब्राह्मणवादी पेरियार जी से इतने डरते क्यों थे, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। आइए उसी पे चर्चा करते हैं। पेरियार जी मानते थे कि भारत की सबसे बड़ी समस्या जातिवाद, छुआछूत, भेदभाव है, जो भगवान, धर्म शास्त्र और ब्राह्मणवाद द्वारा संचालित होती है। इन चारों को खत्म किए बिना जातिवाद को खत्म करना असंभव है। इसके अलावा पेरियार जी भगवान से पंद्रह सवाल भी पूछे थे, जिसने ब्राह्मणवाद की चूल्हे हिलाकर रख दी। इसीलिए पाखंडी, मनुवादी, ब्राह्मणवादी पेरियार जी से डरते थे, डरते हैं और डरते रहेंगे, क्योंकि पेरियार जी भारत के इतिहास हैं जिनको खत्म करना असंभव है। पेरियार जी अंधविश्वास, पाखंड, जातिवाद, छुआछूत, भेदभाव को खत्म करने के लिए और भी बहुत सारे कार्य किए, लेकिन हम संक्षिप्त में उनके द्वारा भगवान से पूछे गए पंद्रह सवालों के बारे में चर्चा करेंगे। उन्होंने भगवान से पहला सवाल पूछा था, क्या तुम कायर हो जो हमेशा छिपे रहते हो, कभी किसी के सामने नहीं आते? पेरियार जी ने भगवान से दूसरा सवाल पूछा था, क्या तुम खुशामद परस्त हो जो हमेशा लोगों से पूजा अर्चना करवाते रहते हो? पेरियार जी ने भगवान से तीसरा सवाल पूछा था, क्या तुम हमेशा भूखा रहते हो जो लोगों से हमेशा मिठाई, घी, दूध लेते रहते हो? पेरियार जी ने भगवान से चौथा सवाल पूछा था, क्या तुम मांसाहारी हो जो लोगों से हमेशा निर्बल पशुओं का बलि मांगते रहते हो?
पहले तो निर्बल मनुष्यों की भी बलि दी जाती थी, ऐसा भी इतिहास मिलता है, जैसे S C S T O B C का। पेरियार जी ने भगवान से पांचवां सवाल पूछा था, क्या तुम सोने के व्यापारी हो जो मंदिरों में लाखों टन सोना दबाए बैठे हो? पेरियार जी ने भगवान से छठवां सवाल पूछा था, क्या तुम कमजोर हो जो हर रोज हो रहे बलात्कारों को नहीं रोक पाते हो? पेरियार जी ने भगवान से सातवां सवाल पूछा था, क्या तुम व्यभिचारी हो जो मंदिरों में देवदासियां रखते हो? पेरियार जी ने भगवान से आठवां सवाल पूछा था, क्या तुम मूर्ख हो जो विश्व के देशों में इतनी ज्यादा गरीबी भूखमरी होते हुए भी अरबों रुपए का अन्न, दूध, घी, फल बिना खाए नदी नालों में बहा देते हो? पेरियार जी ने भगवान से नौवां सवाल पूछा था, क्या तुम बहरे हो जो बेवजह मर रहे आदमियों और बलात्कार होती मासूमों की आवाज नहीं सुन पाते हो? पेरियार जी ने भगवान से दसवां सवाल पूछा था, क्या तुम अंधे हो जो रोज हो रहे अपराधों को नहीं देख पाते हो? पेरियार जी ने भगवान से ग्यारहवां सवाल पूछा था, क्या तुम गूंगे हो जो एक शब्द नहीं बोल पाते हो, जबकि करोड़ों लोग तुमसे लाखों सवाल रोज पूछते हैं? पेरियार जी भगवान से बारहवां सवाल पूछते हैं, क्या तुम आतंकवादियों से मिले हुए हो जो धर्म के नाम पे लाखों लोगों को मरवाते रहते हो? पेरियार जी भगवान से तेरहवां सवाल पूछते हैं, क्या तुम आतंकवादी हो जो चाहते हो कि लोग तुमसे डर कर रहे हैं? पेरियार जी भगवान से चौदहवां सवाल पूछते हैं, क्या तुम भ्रष्टाचारी हो जो गरीबों को कभी कुछ नहीं देते, जबकि गरीब पशुवत काम करके अपने कमाए हुए पैसों का कतरा कतरा तुम्हारे ऊपर न्यौछावर कर देते हैं? और अंत में पेरियार जी भगवान से पंद्रहवां सवाल पूछते हैं, क्या तुम मूर्ख हो जो हम जैसे नास्तिकों को पैदा किया, जो तुम्हें रोज खरी खोटी सुनाते रहते हैं और तुम्हारे अस्तित्व को ही नकारते हैं? तो देखा साथियों, यही वजह थी कि ये पाखंडी मनुवादी ब्राह्मणवादी पेरियार से डरकर 17 सितंबर पेरियार जयंती के दिन विश्वकर्मा जयंती का ढोंग लेकर आए, ताकि पेरियार के विचारों को कम किया जा सके, उसे खत्म किया जा सके। मैं फिर से कहता हूँ, ये विश्वकर्मा जयंती 1976 के बाद चलन में आया है, जब ये पाखंडी मनुवादी ब्राह्मणवादी कोर्ट में रामायण का केस हार गए। तो साथियों, इसी के साथ अपनी बात को खत्म करता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय जोहार, जय संविधान, जय विज्ञान।